आज हम बनाएंगे घर पे ही besan Se namkeen. और फ्रेंड्स बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो यहाँ पे ले लिया मैंने एक कटोरी बेसन, इसमें डाल दी है नमक, मिर्चें और गरम मसाला, जो कि रेडीमेड होता है वही डाला है मैंने। आपके पास अगर घर वाला मसाला है तो वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे डाल दिया मैंने हल्दी, ये वन फोर्थ टी स्पून है हल्दी। और चुटकी भर मैंने यहाँ पे ये ऑरेंज फूड कलर डाल दिया है। ये फ्रेंड्स ऑप्शनल है, ये आप डालना चाहें तो डाल दें। और यहाँ पे डाल दिया है मैंने ये चाट मसाला। और फ्रेंड्स मैंने फिर से ऊपर से और थोड़ा सा बेसन डाल दिया है, मुझे थोड़ा कम लग रहा था। और यहाँ पे मैंने फिर से नमक, मिर्ची और सिर्फ चाट मसाला डाला है। और इसकी फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात है इसमें, वो इसकी एक कंसिस्टेंसी है। बस हमें इसकी कंसिस्टेंसी पे ज़्यादा ध्यान रखना है। और लास्ट में मैं बताऊंगी कि किस चीज़ पे हमें इसके ध्यान रखना है कि जो हमारी क्रिस्पी बनती हैं और अच्छी दिखने में भी लगती है namkeen. तो फ्रेंड्स हमने इसको अच्छे से मतलब मिक्स कर लिया है, सिर्फ फेंटा नहीं है हमने बिल्कुल भी, हमें इसे फेंटना नहीं है कि हाँ हमें फुल्की की तरह बैटर बनाना है। और यहाँ पे मैंने ढक्कन ले लिया है, इसमें कर लिया मैंने दस से बारह छेद, जो पतली वाली कील आती है उसी से। और अब बस इसको हम ये डब्बे में भर लेंगे। और फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी कि किस वजह से ये छोटे-छोटे आते हैं और किस वजह से लंबे-लंबे आते हैं या फिर मोटे-मोटे हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स इस वाले बैच में आप देखिए कि मैंने छोटे-छोटे करके और एकदम से पूरा मैंने नहीं भरा है। और ये देखिए कितने बढ़िया से मेरे सेव ये namkeen बनके रेडी हुई है ये वाली। और आगे मैं इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलाने वाली हूँ, उससे और भी ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो अभी ये मैं बेसन वाली बनाई है। तो फ्रेंड्स अब ये मैं छोटी-छोटी करके डाल रही हूँ तो बिल्कुल सही आ रही है। और ये देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं इसको बहुत तेज़ प्रेशर से दबा दूंगी तो ये एक के ऊपर एक ओवरलैप हो जाएंगी, इसीलिए एक जगह सा गुत्था सा बन जाएगा। तो इसीलिए मैंने आपको दोनों करके दिखाई हैं कि हाँ आपको कैसे करना है। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल ओवरलैप हो चुकी हैं, मैं आपको दिखाती हूँ इसको। ये देखिए एक के ऊपर एक मतलब चढ़ गई हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे पास ये पापड़ रखे थे और हमने फ्राई नहीं करे थे ये वाले पापड़, तो फिर मैंने ये फ्राई करे, उसके बाद में चूरा बच गया था। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये मैंने फ्राई कर लिए थे और उसके बाद में जो छोटा-छोटा चूरा बच जाता है ना, ये मैंने एक पॉलीथीन में पैक करके रख दिए थे, तो बहुत बढ़िया से क्रिस्पी रहे थे, मगर फिर भी थोड़ा-थोड़ा चूरा बच गया था, तो चूरा किसी ने खाया नहीं है। और इसकी भी हम दाल मोठ बना लेंगे, इसको भी हम दाल मोठ में ही डाल देंगे। तो फ्रेंड्स काफ़ी दिन हो गए थे इसे बनाए हुए, कम से कम तीन से चार महीने हो गए थे। तो इसमें एक सीलन सी आ गई है क्योंकि इस टाइम पे मैं बरसात में बना रही हूँ और इसमें एक सीलन सी आ गई है, तो हम इसको क्रिस्पी कर लेंगे इसमें तेल में डाल के। और फ्रेंड्स ये वाली वीडियो भी मेरे चैनल पर पड़ी हुई है पापड़ वाली, आप यकीन नहीं करेंगे कि कितने ज़बरदस्त पापड़ बन के रेडी हुए थे। तो फ्रेंड्स हम इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं बस एक मिनट के लिए, और हाई फ्लेम पर इसका हमने तेल इसको हाई फ्लेम कर रखा है, वरना तो तेल इसमें भर जाता है, आप लोगों को इतना तो पता ही होगा। और यहाँ पे हमने ये मूंगफली के दाने दाने ले लिए हैं। तो फ्रेंड्स ये मूंगफली मेरे घर में कुछ ज़्यादा ही आ गई थी और कुछ तो ऐसी कच्ची ही खाई गई और कुछ यहाँ पे मैंने फ्राई कर ली, मैंने सोचा कि namkeen ही बना लूँ। तो फ्रेंड्स बस हमने ये फ्राई कर ली है अच्छे से। और फ्रेंड्स ये देखिए कैसे ये इसके गुत्थे गुत्थे से बन गए हैं जो हमने मतलब बाद में बनाए थे। तो इसीलिए ये मैंने आपको बताई थी दोनों ट्रिक कि हमें कैसे करना है। तो फ्रेंड्स ये मेरे पापड़ हैं, वो मूंगफली है और ये हमारी ये सेव भुजिया है। अब इन्हें इस्तेमाल तो करना ही है, चाहे तो ख़राब हो चाहे तो सही हो, खाने में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर देखने में मतलब अच्छी नहीं लगती हैं। तो फ्रेंड्स ये मैंने मूंगफली के दाने भी डाल दिए हैं और हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। और इसके जो बाद में हम मसाले डालेंगे ना फ्रेंड्स, उससे गज़ब का टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, ये नहीं कि अभी से छोड़ के भाग जाएं कि हाँ हाँ बस हमें पता चल गया है। तो फ्रेंड्स इसमें जो मैं मसाले डालने वाली हूँ ना, बहुत ही टेस्टी और जो घर में पड़े रहते हैं ना मसाले, उन्हीं से बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स हम इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं ताकि एक के अंदर एक जज्ब हो जाए। अब इसमें हम डाल देंगे वो मसाले। पहले हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, ये देखिए। और फ्रेंड्स आप इसकी आवाज़ सुन पाते मगर मैंने इसको डिलीट कर दिया आवाज़ को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने डाल दिया है ये गरम मसाला थोड़ा सा बिल्कुल, और अब डाल दिया है मैंने इस पर चाट मसाला। फ्रेंड्स चाट मसाला ज़रूर डालें और यहाँ पे आप नींबू ना डालें। अगर आपको नींबू ही डाल के खाना है तो फिर जिस टाइम पे खाएं उसी टाइम पे डालें, ये नहीं कि मतलब हर टाइम में इसको डाल के रख दें। और इसको आप एयर टाइट भी कर सकते हैं, महीनों तक क्या सालों तक भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी नम मिर्चें डाल दी हैं और यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल दिया क्योंकि चाट मसाले में भी नमक रहता है, और मैंने काला नमक भी डाल दिया था। तो फ्रेंड्स हम इसको एक बार और मिक्स कर लेते हैं। और फ्रेंड्स यकीन मानिए कि इतना ज़बरदस्त इसका टेस्ट हो चुका है ना, बहुत ही ज़बरदस्त, क्योंकि हमने जो वो क्रिस्पी वाले पापड़ इसमें डाल दिए हैं ना, बहुत ही बढ़िया हो गए हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए है ना, लुक भी बहुत ही अच्छा आ रहा है, दिखने में भी बहुत अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है। तो फ्रेंड्स हम इसको एयर टाइट डब्बे में भी बंद कर सकते हैं या फिर एयर टाइट पन्नी आती है जो पॉलीथीन आती है उसमें भी रख सकते हैं, या फिर आपके पास नॉर्मल वाली जो पन्नी होती है ना तो उसमें भी गिठा लगा के और रख दें तो भी इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए है ना, मैंने इस डब्बे में भी करके रख लिया है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया से मेरी ये namkeen हो गई है। और मैंने एक बनाई है namkeen सेव, जो मार्केट में सेव मिलते हैं ना वही, तो आपको उसकी भी recipe मैं आपको दिखाने वाली हूँ।
कि मैंने उनको कैसे तैयार करा है। जो namkeen वाले जो सेव रहते हैं ये बेसन वाले, तो फ्रेंड्स ये मैंने उसी में से आधे बचा लिए थे और इस पे हम डाल देंगे चाट मसाला। बस नॉर्मली हम इसमें चाट मसाला डालेंगे और कुछ नहीं डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये भी बहुत टेस्टी लगे थे, बहुत टेस्टी, क्योंकि हमारा जो बैटर था ना वो बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छा बना हुआ था। हमने उसको ना ही तो फेंटा, कोई मतलब झंझट ही नहीं है, बस आराम से मिक्स करो बेसन में थोड़ा सा सामग्री, थोड़े से मसाले और बस डाल दो। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अगली वीडियो।